दोस्तों आपने YouTube पर काफ़ी वीडियो देखे होंगे कि वीडियो की क्वालिटी तो इतना अच्छा नहीं है, फिर भी इस वीडियो पर इतना ज़्यादा views आया है कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं कि इस वीडियो पर क्यों इतना ज़्यादा views आया है। जो कि दोस्तों इस वीडियो में क्या हुआ कि इस वीडियो जब अपलोड हुआ है तो इतना बेहतरीन तरीके से अपलोड किया है और इसी की वजह से इस वीडियो पर ज़्यादातर views आ रहा है। दोस्तों देखिए, एक वीडियो में आप कितना क्वालिटी डाल दो, एक वीडियो में कितना अच्छे एडिटिंग आप कर लो, फिर भी दोस्तों इस वीडियो पर views नहीं आ रहा है। जो कि दोस्तों इसका मेन रीज़न ये होता है कि वीडियो जो है, वीडियो की क्वालिटी से वीडियो के अपलोड का जो तरीका होता है ना, ये सबसे ज़रूरी होता है। दोस्तों देखिए, अगर आप वीडियो को इतना अच्छा बनाया है, इतना अच्छा क्वालिटी दिया है और इतना अच्छा वॉइस ओवर किया है, सब कुछ आपने बिल्कुल सही कर लिया है। उसके बाद दोस्तों इस वीडियो को अपलोड करते समय अगर आपने बेहतरीन तरीके से अपलोड नहीं करते हो तो आपका वीडियो कितना अच्छा हो, कितना अच्छा क्वालिटी हो सकता है, कितना अच्छा वॉइस हो सकता है, फिर भी दोस्तों इस वीडियो पर views नहीं आता है। दोस्तों आपके सामने ये दो बात रखना चाहूँगा, जैसे कि दोस्तों वीडियो की क्वालिटी लोग ज़्यादा चाहता है या वीडियो की जो अपलोड करने का जो सही तरीका है ये ज़्यादा चाहता है। देखिए दोस्तों, इसमें जो अपलोड करने का सही तरीका है ये ज़्यादा होना चाहिए। दोस्तों मान लीजिए कि आपने जो वीडियो बनाया है, इस वीडियो के अंदर आपने बोला है कि इस वीडियो जो लोग देखेंगे इन लोगों को मैं एक एक लाख करके देने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों क्या है कि इस वीडियो के अंदर आपने ये बात बोला है, जब ऑडियंस क्लिक करता है तब जाके ऑडियंस को पता चलता है कि इस वीडियो देखने के बाद एक लाख रुपया मिलेंगे। लेकिन दोस्तों होता क्या है कि सबसे पहले तो दोस्तों इस वीडियो को आप जिस मकसद से बनाया है, जिस ऑडियंस के लिए बनाया है, इस ऑडियंस के सामने सबसे पहले पहुंचाना आपके काम होता है। और दोस्तों अगर आप बेहतरीन तरीके से YouTube पर वीडियो अपलोड नहीं करते हैं तो आपने एक लाख क्या है पाँच लाख इस वीडियो के अंदर बताइए कि ऑडियंस, जो ऑडियंस मेरा ये वीडियो को देखेंगे इनको मैं पाँच लाख रुपया दूंगा। फिर भी दोस्तों क्या होता है कि इस वीडियो को लोग नहीं देखते हैं, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो को लोगों के सामने पहुंचाने की जो काम होता है ये काम आपने नहीं किया है, आपने गलत तरीके से वीडियो अपलोड किया है। दोस्तों मैं एक नया यूट्यूबर्स नहीं हूँ, दोस्तों लगभग मेरा पाँच साल हो चुका है youtube पर काम करते हुए और पाँच साल की एक्सपीरियंस जो है आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों इस वीडियो को एक सेकेंड बिना स्किप करते हुए वीडियो कंप्लीट देखिए। उसके बाद दोस्तों इस वीडियो के नीचे ज़रूर से ज़रूर कमेंट कीजिए, भाई आपने गलत इन्फॉर्मेशन दे दी है। दोस्तों मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि अगर आप इस तरह वीडियो अपलोड करते हो ना तो आपकी वीडियो रैंक करने से कोई नहीं रुक सकता है। दोस्तों मैं ये दावे के साथ आपको कहता हूं। तो दोस्तों चलिए कैसे वीडियो सही तरीके से अपलोड करना है और कैसे बेहतरीन तरीके से YouTube पर वीडियो अपलोड करना है आज के इस वीडियो में लाइव करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों YouTube ऐप ओपन करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर देखिए प्लस आइकॉन जो है सिंपली इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन देखिए अपलोड ए वीडियो, सिंपली इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों जिस भी वीडियो आप अपलोड करना चाहते हो सिंपली वही वीडियो आप चूज़ करना है।
तो दोस्तों मैं एक वीडियो यहीं से चूज़ कर लेता हूँ। जैसे कि दोस्तों मैं ये वाली वीडियो चूज़ कर लेता हूँ और इसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पर करना क्या है कि नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है।
दोस्तों सबसे पहले YouTube ऐप ओपन करना है।
दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह इंटरफेस आपका सामने डिस्प्ले होता है। तो दोस्तों कुछ लोग क्या करते हैं कि वीडियो अपलोड पर डालने के बाद यहाँ पर टाइटल लिखना शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिंपली यहाँ पर विजिबिलिटी जो ऑप्शन है सिंपली इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलता है, पब्लिक, अनलिस्टेड और प्राइवेट। तो सिंपली आपको करना क्या है, अनलिस्टेड ऑप्शन चूज़ करना है। इसके बाद दोस्तों आपको आना है बैक और उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि सिंपली अपलोड ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों अपलोड ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप करना क्या है कि YouTube ऐप बंद कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि क्रिएटर स्टूडियो ऐप ओपन करना है। दोस्तों ऐप ओपन करने के बाद नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो वीडियो मैंने अपलोड पर रखा है यहाँ पर शो होता है। सो दोस्तों यहाँ पर देखिए शो नहीं हो रहा है, मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। सो दोस्तों रिफ्रेश करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए आ चुका है। तो सिंपली इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए एक पेंसिल आइकन है, सिंपली पेंसिल आइकन पर क्लिक करना है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए जो टाइटल है यहाँ पर खुद से नहीं लिखना है। दोस्तों लोग वही गलती करते हैं कि यहाँ पर जो टाइटल है खुद से लिखते हैं और इसलिए दोस्तों वीडियो रैंक नहीं होता है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको करना क्या है कि ये टाइटल लिखना है, लेकिन दोस्तों खुद से नहीं लिखना है। दोस्तों टाइटल लिखने के लिए आपको करना क्या है कि आना है होम पेज पर और उसके बाद दोस्तों क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। दोस्तों क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है, जिस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो बना रहे हो उसी टॉपिक के ऊपर यहाँ पर टैग सर्च करना है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ YouTube channel ग्रो कैसे करें या how to grow on YouTube channel, how to grow grow on YouTube channel. इसके बाद दोस्तों सिंपल सा सर्च करना है। दोस्तों देखिए खुद से टाइटल नहीं लिखना है, ये मैं बार-बार कह रहा हूँ आपसे। इसके बाद दोस्तों नीचे की तरह स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन आपका सामने डिस्प्ले होता है। जैसे कि दोस्तों देखिए यहाँ पर लोगों ने यह भी पूछा, यानी लोगों ने यह भी सर्च कर रहा है how to sorry how do I grow my YouTube channel 2020। यहाँ पर देखिए how do you get 1000 subscriber on YouTube, why is my YouTube channel not growing. यहाँ पर दोस्तों आप पता कर सकते हैं कि किस टैग को ज़्यादा लोग सर्च कर रहा है। नीचे यहाँ पर देखिए how do you get 1000 views a day on YouTube. इसके बाद दोस्तों और नहीं नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर दोस्तों देखिए लोग ये भी पूछते हैं, यानी कि लोग ये चीज़ सर्च कर रहा है। दोस्तों देखिए गूगल का ये प्रोडक्ट है YouTube, YouTube जो है ये गूगल का है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए how to grow YouTube channel from zero, और दोस्तों नीचे देखिए how to grow YouTube channel in Hindi. So दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पर ये जो टैग यहाँ पर सर्च हो रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो टैग जितना टैग्स यहाँ पर दोस्तों नीचे और भी देखिए मिलती जुलती खोजें, यानी कि मिलते जुलते जो कीवर्ड है एक टैग की रिलेटेड और भी यहाँ पर कीवर्ड है। यहाँ पर देखिए how to promote YouTube channel for free, promote YouTube video, how to grow YouTube channel Reddit, how to promote YouTube channel on Instagram. तो दोस्तों ये चीज़ जो है यहाँ पर लगाना है। तो दोस्तों सबसे पहले टाइटल कैसे लिखना है, यहाँ पर दोस्तों देखिए how to grow YouTube channel from zero. तो दोस्तों ये सबसे पहले ये आपको उठाना है, तो सिंपली इस पर टच करना है और दोस्तों ये कॉपी करना है, जैसे कि कॉपी लिंक टेक्स्ट, सिंपली इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों जो टाइटल है, चलिए आपको जाना है वाई टी स्टूडियो में। इसके बाद दोस्तों सिंपली टाइटल पर क्लिक करना है और जो टाइटल है यहाँ पर पेस्ट कर देना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों करना क्या है कि ये जो टाइटल आपने पेस्ट किया है सिंपली कॉपी करना है। दोस्तों कॉपी करने के बाद सिंपली नीचे यहाँ पर देखिए ऐड डिस्क्रिप्शन, सिंपली डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जो टाइटल आपने कॉपी किया है सिंपली यहीं पर पेस्ट कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना है। दोस्तों यहाँ पर लिखना है कवर टॉपिक या टॉपिक कवर। दोस्तों देखिए यहाँ पर देखिए पहले ये चीज़ YouTube पर नहीं था, लेकिन अब बिल्कुल ये चालू हुआ है। अगर दोस्तों आप कहीं पर टैग या कीवर्ड कॉपी करके पेस्ट करते हैं डिस्क्रिप्शन पर, तो आपका जो वीडियो है वीडियो मिसलीडिंग YouTube ने कहता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर करना क्या है कि कवर टॉपिक आपको लिखना है। जैसे कि इस टॉपिक के अंदर ये जो कीवर्ड आपने यहाँ पर पेस्ट करने वाले हैं ये इस टॉपिक के अंदर है। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर टॉपिक कवर लिख देना है, topic C O B E C O V E R E D topic cover. इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है चलिए बताता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको जाना है फिर से क्रोम ब्राउज़र। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रोम ब्राउज़र। तो यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट जो टैग है सिंपली फिर से आपको करना क्या है, कॉपी करना है। और इसके बाद दोस्तों जाना है आ, YouTube क्रिएटर ऐप पर और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पेस्ट कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों फिर से जाना है क्रोम ब्राउज़र, यानी कि वन बाई वन एक एक करके जितना यहाँ पर कीवर्ड है सारे कीवर्ड डिस्क्रिप्शन पर डालना है। इसके बाद दोस्तों चलिए नेक्स्ट जो है मैं कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों फिर से जाना है वाई टी स्टूडियो में, तो यहाँ पर दोस्तों देखिए नेक्स्ट जो है मैंने कॉपी कर लिया है। इसके बाद दोस्तों फिर से जाना है, यानी कि वन बाई वन करके एक एक कीवर्ड जितना कीवर्ड यहाँ पर शो हो रहा है सारे कीवर्ड यहाँ पर फिल करना है। तो चलिए मैं जो थर्ड है यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ और इसके बाद दोस्तों सिंपली कॉपी करना है। इसके बाद दोस्तों आना है वाई टी स्टूडियो में और यहाँ पर दोस्तों देखिए थर्ड जो है मैंने पेस्ट कर दिया है। इसके बाद दोस्तों चलिए और एक यहाँ पर फिल कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर फिर से आना है और यहाँ पर जो चौथा है यहाँ पर मैंने आ, कॉपी कर लिया है। यहाँ पर चौथा जो है यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं how to grow YouTube channel 2022 यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये भी यहाँ पर डालना है क्रिएटर स्टूडियो में। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर ये भी डाल देता हूँ, यहाँ पर देखिए डाल दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जितना कीवर्ड से एक एक करके यहाँ पर कॉपी पेस्ट करना है। और उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि कॉपी पेस्ट करने के बाद दोस्तों नीचे की तरह आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको हैशटैग डालना है। दोस्तों हैशटैग कैसे डालना है अब आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर हैश टाइप करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर लिखना है how to, मतलब आपका जो टॉपिक है टॉपिक के हिसाब से यहाँ पर हैशटैग फिल करना है। जैसे कि मैं YouTube रिलेटेड वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो YouTube रिलेटेड मैं यहाँ पर हैशटैग यहाँ पर फिल करता हूँ, जैसे कि how to, how to grow on YouTube channel, YouTube channel. इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीन हैशटैग फिल करना है, उससे ज़्यादा नहीं करना है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चलिए मैं और भी हैशटैग डाल देता हूँ, जैसे कि new YouTube channel, new YouTube channel, new YouTube channel. इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि ताड़ जो है चैनल का नाम, खुद की जो चैनल है चैनल का नाम फिल कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, जैसे कि टेक, इसके बाद IND, इसके बाद यहाँ पर देखिए मेरे चैनल का नाम डाल दिया है। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपका Facebook link है, Twitter link है, Instagram link है, यहाँ पर आप दे सकते हैं। इसके बाद दोस्तों सिंपली सेव करना है। सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है कि दोस्तों यहाँ पर नीचे देखिए ऑडियंस, तो सिंपली इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों काफ़ी लोग कंफ्यूजन होते हैं कि ये यहाँ पर दो ऑप्शन है, किस ऑप्शन चूज़ करना है। दोस्तों देखिए यहाँ पर it is yes it is made for kids. अगर दोस्तों आपका जो वीडियो है ये वीडियो बच्चों के लिए होता है तो फर्स्ट ऑप्शन चूज़ करना है। अगर बच्चों के लिए ये वीडियो नहीं है तो सेकंड ऑप्शन चूज़ करना है। देखिए दोस्तों सेकंड जो ऑप्शन है no it is not made for kids, तो ये आपको चूज़ करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है कि एज रिस्ट्रिक्शन, तो सिंपली इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों फिर से देखिए दो ऑप्शन है। दोस्तों अगर देखिए आपका जो कंटेंट है ये अगर एडल्ट आता है तो यहाँ पर दोस्तों येस यानी कि फर्स्ट ऑप्शन चूज़ करना है। अगर दोस्तों इसमें आपका कंटेंट नहीं आता है तो हमेशा आपको no don't restrict my video to viewers over eighteen eight years, यही आपको हमेशा चूज़ करना है सेकंड ऑप्शन। इसके बाद दोस्तों नीचे आना है तो यहाँ पर देखिए ऐड टू प्लेलिस्ट, सिंपली इस पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा चैनल पर एक ही प्लेलिस्ट है। तो दोस्तों प्लेलिस्ट क्या होता है और ये सिलेक्ट करने से क्या आपको फ़ायदा मिलता है। दोस्तों देखिए अगर मान लीजिए आपका वीडियो कोई ऑडियंस ने देख रहा है तो दोस्तों वीडियो जब कंप्लीट होता है देखने के बाद, उसके बाद दोस्तों आपके चैनल पर इस प्लेलिस्ट में और जो वीडियो है, बाकी जो वीडियो है youtube रिकमेंड करता है उस ऑडियंस को, यानी कि ऑटोमेटिकली सामने चला जाता है। तो ये शायद हो सकता है कि ऑडियंस ये भी वीडियो देख सकते हैं आपका जो वीडियो है। इसलिए दोस्तों एक प्लेलिस्ट बनाना आपके लिए ज़रूरी होता है। तो मेरा एक ही प्लेलिस्ट है, मैं चूज़ करता हूँ। इसके बाद नीचे देखिए डान, सिंपली डान पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे देखिए more option, tag, category, comments and more, simply इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर देखिए टैग, तो सिंपली टैग पर क्लिक करना है। दोस्तों टैग पर क्या लिखना है, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देखिए जिस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो अपलोड कर रहे हो उसी टॉपिक के ऊपर यहाँ पर टैग फाइंड करना है। दोस्तों देखिए जो लॉन्ग टेल कीवर्ड आपने तो डिस्क्रिप्शन पर सेट कर लिया है, यहाँ पर शॉर्ट टेल कीवर्ड आपको सेट करना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो देखिए हाउ टू, जैसे कि मैं यहाँ पर हाउ टू लिख देता हूँ, ये एक कीवर्ड हो चुका है। इसके बाद दोस्तों हाउ टू लिखने के बाद दोस्तों नीचे आना है, तो यहाँ पर दोस्तों लिखना है grow, G R O W, how to grow यहाँ पर लिखना है। इसके बाद दोस्तों देना है youtube. जैसे कि दोस्तों यहाँ पर शॉर्ट टेल कीवर्ड यहाँ पर टाइप करना है। और इसके बाद दोस्तों होता क्या है कि यहाँ पर लॉन्ग टेल कीवर्ड बिल्कुल यहाँ पर सेट नहीं करना है। दोस्तों जो लॉन्ग लॉन्ग टेल कीवर्ड होता है ये आप आपने डिस्क्रिप्शन पर सेट कर लिया है। दोस्तों यहाँ पर कीवर्ड का मतलब होता है एक एक वर्ड। दोस्तों यहाँ पर एक एक वर्ड आपको फिल करना है। तो दोस्तों इस तरह आप फिल करना है, जैसे कि grow on YouTube, grow grow on YouTube, इस तरह आप लिख सकते हैं। जैसे कि youtube 2022 आप लिख सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पर लिखना है। इसके बाद दोस्तों नीचे देखिए कैटेगरी, तो सिंपली कैटेगरी ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों ये, ये, ये एक चीज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग्स होता है, काफ़ी लोग ये समझते नहीं और काफ़ी लोग ये सिलेक्ट भी नहीं करते हैं और सोचते हैं कि मेरा वीडियो तो मैंने अपलोड कर दिया है और बारिश की तरह मेरा वीडियो पर व्यूज़ आ जाएंगे, बिल्कुल ही नहीं आएंगे। दोस्तों यहाँ पर दोस्तों देखिए चूज़ एक कैटेगरी, तो सबसे पहले तो दोस्तों देखिए, देखिए ऑटोस व्हीकल। अगर दोस्तों आप गाड़ी के रिलेटेड वीडियो बनाते हो तो यहाँ पर फर्स्ट वाली ऑप्शन चूज़ करना है। नीचे देखिए कॉमेडी, अगर दोस्तों आप कॉमेडी रिलेटेड वीडियो बनाते हैं तो कॉमेडी आपको चूज़ करना है। नीचे देखिए एजुकेशन, यानी कि अगर आप किसी को कुछ सिखाने जा रहे हो तो एजुकेशन चूज़ करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए एंटरटेनमेंट, इसके बाद देखिए फिल्म एंड एनिमेशन, इसके बाद दोस्तों देखिए गेमिंग। अगर दोस्तों आप गेमिंग रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हो तो गेमिंग आपको चूज़ करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए how to style, यानी कि आप स्टाइलिश कुछ वीडियो अपलोड करना चाहते हो तो how to style select करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए म्यूजिक, इसके बाद देखिए न्यूज़ एंड पॉलिटिकल्स, अगर आप राजनीति करते हैं तो यहाँ पर न्यूज़ वगैरह वीडियो अपलोड करते हैं तो यहाँ पर सिलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर और भी चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं पीपल एंड ब्लॉग। अगर दोस्तों आप ब्लॉग बनाना चाहते हो तो आपको ब्लॉग सेलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए पेट्स एनिमल्स, अगर आप किसी जानवरों की वीडियो अपलोड करना चाहते हो तो वही आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी, यानी कि अगर आप YouTube video, YouTube tutorial video upload करना चाहते हो तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों देखिए स्पोर्ट, देखिए यहाँ पर जो क्रिकेट होता है, इस तरह अगर आप वीडियो अपलोड करते हो तो स्पोर्ट्स सिलेक्ट करना है। नीचे सबसे नीचे जो ऑप्शन है यहाँ पर देखिए ट्रैवल एंड इवेंट्स, तो यहाँ पर तो आप समझ सकते हैं कि दोस्तों अगर आप इसी तरह वीडियो अपलोड करते हो तो दोस्तों ये आपको चूज़ करना है। तो दोस्तों चलिए आप मैं ये बताता हूँ कि ये चूज़ करने से क्या होता है। दोस्तों देखिए अगर आप पीपल एंड ब्लॉग, यानी कि आपके चैनल पर आप ब्लॉग वीडियो अपलोड करना चाहते हो या अपलोड कर रहे हो और आपने सिलेक्ट किया है पीपल एंड ब्लॉग, तो दोस्तों होता क्या है कि ये ऑप्शन चूज़ करने के बाद YouTube ने क्या करता है कि जो लोग ब्लॉग देखने में काफ़ी इंटरेस्टेड है उन लोगों के सामने आपका वीडियो यानी कि इम्प्रेशंस भेजता है। अगर दोस्तों आपने मत, मान लीजिए आपने यहाँ पर एनिमल्स वीडियो अपलोड करते हैं और आपने ब्लॉग यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है, तो दोस्तों YouTube ने क्या करता है कि आपका जो वीडियो है ये एनिमल्स की वीडियो है, यानी कि जानवरों की वीडियो है, और YouTube ने क्या करता है ब्लॉग वाले जो ऑडियंस है ऑडियंस के सामने इंप्रेशंस भेजता है। तो दोस्तों आप अंदाज़ा लगाइए कि ब्लॉग वाला ऑडियंस जो होता है ऑडियंस जानवर की वीडियो कभी नहीं देखता है। इसलिए दोस्तों जो कैटेगरी आप चूज़ करते हैं यहाँ पर केयरफुल हिसाब से आपको चूज़ करना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपकी जो वीडियो है फोर्टी एट आवर्स के अंदर आपके video me views आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों मैं ये गारंटी देता हूँ कि अगर आप इस तरह वीडियो अपलोड करते हो। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि सिंपली सेव करना है। और उसके बाद दोस्तों देखिए आना है बैक। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक थंबनेल सेट करना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए एक पेंसिल आइकन है, पेंसिल आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ पर कस्टम थंबनेल सिंपली थंबनेल जो भी है चूज़ करना है। और इसके बाद दोस्तों थंबनेल सेट करने के बाद सिंपली डन ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए सेव ऑप्शन है, सेव पर क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है। दोस्तों जब वीडियो पब्लिश यानी कि वीडियो जब अपलोडिंग हंड्रेड परसेंट होता है तो यहाँ पर सिंपली दोस्तों विजिबिलिटी ऑप्शन पर क्लिक करके पब्लिक कर देना है। दोस्तों उतना ही करना है। तो दोस्तों I hope ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो लाइक करना है, चैनल में नया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही है।